हेलो एवरीवन, मैं Swapnil Tiwari साकार एकेडमी में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। यह वीडियो CGPSC प्रारंभिक परीक्षा के पेपर एक सामान्य अध्ययन GENERAL STUDIES की DETAILED ANALYSIS से संबंधित है। इस वीडियो का पिछला भाग जो कि विवेक सर के द्वारा लिया गया था, जिसमें उनके द्वारा बहुत सारे विषयों से संबंधित प्रश्नों का DETAILED ANALYSIS, कट ऑफ से संबंधित एनालिसिस आपको बताया गया था और आने वाले वीडियो में भी विवेक सर के द्वारा विभिन्न प्रश्नों को बताया जाएगा। मैं यहाँ पर केवल भूगोल तथा अर्थव्यवस्था अर्थात भारतीय भूगोल तथा chhattisgarh भूगोल एवं भारतीय अर्थव्यवस्था तथा chhattisgarh आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित प्रश्नों का एनालिसिस करूंगा। यह वीडियो उनके लिए तो महत्वपूर्ण है ही जो CGPSC की प्रारंभिक परीक्षा में शामिल हुए थे। यह वीडियो उनके लिए तो और ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो आने वाले समय में chhattisgarh पीएससी की परीक्षाओं में शामिल होंगे, क्योंकि भाई जो पहले दे चुके हैं पेपर उन्हें यह पता चलेगा कि क्या स्ट्रेटजी उन्हें फॉलो करनी चाहिए थी, क्या सही अप्रोच होती है और सही आंसर क्या है। और जो आने वाले समय में पेपर देने वाले हैं उन्हें यह सीखने को मिलेगा कि हाँ, हमें क्या गलतियां नहीं करनी है। ठीक है, तो यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और CGPSC प्रारंभिक परीक्षा के अंतर्गत जो पेपर वन है उसमें SET A से संबंधित जो केवल भूगोल और अर्थव्यवस्था से प्रश्न है, मैं उन्हें शुरू करता हूं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो भूगोल से संबंधित जो पहला प्रश्न है वो SET A के अंतर्गत है, प्रश्न संख्या नौ। ठीक है, प्रश्न संख्या नौ कह रहा है कि जलोढ़ मिट्टी के संदर्भ में नीचे दिए गए चार कथनों में से सही कथन को चुनिए। अर्थात आपको चार में से तीन कोई गलत होगा, एक जो सही है उसे बताना है। तो जैसा कि हम ऑप्शन ए पढ़ रहे हैं, लिखा है यह मिट्टी भारत के कुल भूभाग के करीब चौदह प्रतिशत हिस्से पर पाई जाती है। तो हम यदि पढ़ के आए हैं भारतीय भूगोल अच्छे से तो हमें पता होगा, साथ ही CGPSC का ही यह प्रीवियस क्वेश्चन रहा है कि भारत में सर्वाधिक पाए जाने वाली मृदा कौन सी है। तो भारत में सर्वाधिक पाई जाने वाली मृदा है जलोढ़ मृदा, जो कि लगभग चालीस प्रतिशत से अधिक क्षेत्र में पाई जाती है। तो भाई ये चौदह परसेंट तो होगा नहीं, इसलिए पहला ऑप्शन है तो गलत हो गया। दूसरा, इस मिट्टी में फास्फोरिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। हो सकता है कि हमने इतना डिटेल अध्ययन नहीं किया है इस चीज़ का, तो हमें नहीं पता, मे भी हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ऐसी अप्रोच फॉलो करना चाहिए कि आप बाकी ऑप्शन को काट सको। चलिए उस पर ध्यान देते हैं। हालांकि दूसरा सही आंसर है अभी तक तो आपको पता ही चल चुका होगा, लेकिन सपोज हमें ये नहीं पता है, हमने केमिकल नाम फास्फोरिक एसिड होता है ऐसा इसमें हमने नहीं पढ़ा, तो ऐसा होता है, तो बाकी ऑप्शन को काट के भी सही आंसर पाया जा सकता है। जैसे ऑप्शन सी, यह मिट्टी रेह, थूर, चोपन जैसे नामों से भी जानी जाती है। तो यहाँ बिल्कुल नोट डाउन भी कर सकते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि नाम हुआ रेह, थूर, चोपन, इसके अलावा कल्लर, ऊसर, कुर्ल, ये सब अनउपजाऊ क्षारीय मृदा के नाम हैं। और हम सभी जानते हैं कि जलोढ़ मृदा ही सर्वाधिक उपजाऊ मृदा कहलाती है। तो इस प्रकार चौथा वाला जो कथन है वो तो गलत ही है। तीसरा भी है जो ये सब नाम है स्थानीय नाम, रेह, थुर, चोपन, और जो नाम मैंने बताया जैसे कि आपका हो गया क्या, कल्लर, ऊसर, कुर्ल, ये सब अनउपजाऊ क्षारीय मृदा है, इसीलिए सी वाला भी क्या होगा, गलत। तो बाय डिफॉल्ट ऑप्शन बचता है बी कि इस मिट्टी में फास्फोरिक एसिड भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके साथ आप यह भी याद रख सकते हैं कि भाई जलोढ़ मृदा सर्वाधिक उपजाऊ इसीलिए है क्योंकि इसमें फास्फोरिक एसिड, पोटाश, चूना तथा जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इस प्रकार आपका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? ठीक। प्रश्न संख्या नौ के बाद आते हैं हम प्रश्न संख्या दस में। प्रश्न संख्या दस कह रहा है कि नीचे चार नदियों के नाम दिए गए हैं, लंबाई के दृष्टिकोण से इन नदियों का घटता हुआ क्रम अर्थात सबसे लंबी से आरंभ करते हुए सबसे छोटी तक क्या होगा। ठीक है, अच्छा, यह मैं यह भी उम्मीद रख रहा हूं कि प्रश्न पेपर आपके हाथ में है, हालांकि आपको प्रश्न दिख रहा है प्लस सुनाई भी दे रहा है, प्लस मैं ऐसा आशा करता हूं कि भाई आपके हाथ में प्रश्न पेपर होगा। ठीक है, तो उसे आप देखते चलेंगे साथ में। तो यहाँ आपको सबसे लंबी से सबसे छोटी नदी बताना है और नदियां दी हैं भाई, पहला महानदी, दूसरा कृष्णा, तीसरा गोदावरी, चौथा नर्मदा। अगर हम भारतीय भूगोल को थोड़ा बहुत भी बेसिक पढ़ के आए हैं तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है कौन सी? गोदावरी नदी, जो कि चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है। तो यदि आपको ये पता है तो लकीली ये क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, क्योंकि सबसे लंबी नदी यानी कि तीसरा गोदावरी और तीसरा वाला केवल एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी, कि पहले नंबर पे तीसरा दिया हुआ है, वो केवल एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी। तो अनुसार आपका क्रम क्या होगा? गोदावरी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, कृष्णा नदी चौदह सौ किलोमीटर की लंबाई, दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी। उसके बाद नर्मदा तेरह बारह किलोमीटर की लंबाई, जो कि पश्चिम दिशा में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। और फिर महानदी, महानदी यानी कि आठ सौ अंठावन किलोमीटर की लंबाई की सबसे लंबी नदी। क्लियर है? ठीक है, तो इस प्रकार कम हो जाएगा, पहला आपका गोदावरी, दूसरा कृष्णा, तीसरा नर्मदा और चौथा महानदी। क्लियर है? अर्थात ऑप्शन नंबर डी। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। इसी प्रकार हम इस विषय से संबंधित अगले प्रश्न में आते हैं जो कि प्रश्न संख्या सत्रह है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 17, सूची का मिलान करें। ठीक, इसमें एक तरफ दे दिया है सूची वन में अंतरराज्यीय जल विवाद से संबंधित न्यायाधिकरण और सूची दो में दे दिया है शामिल राज्यों की संख्या। सही मिलान हमें करना है। तो देखिए, महादाई जल विवाद न्यायाधिकरण है, तो जो महादाई नदी है, ठीक है, ये ये नहीं सोचना कि गलत छप गया, महादाई नदी ही मांडोवी नदी है गोवा की, ठीक, जो कि गोवा की एक मुख्य नदी है। बहुत लंबी नदी नहीं है, पर गोवा की एक प्रमुख नदी है मांडोवी नदी, इसे ही महादाई नदी कहते हैं। ठीक है, तो जो महादाई जल विवाद है जिसके अंतर्गत तीन राज्य सम्मिलित है, पहला है गोवा, दूसरा है आपका कर्नाटक और तीसरा है आपका महाराष्ट्र। क्लियर, जो कि यह ट्रिब्यूनल 2010 में गठित हुआ है। ठीक, तो महादाई जल विवाद के लिए राज्यों की संख्या तीन बाजू में दिया है, बिल्कुल सही है। तो पहले का पहला वाला लकीली यदि आपको केवल महादाई जल विवाद ही पता होगा, जिसका चांस बहुत कम है, क्योंकि महादाई जल विवाद वो कॉमन नदी नहीं है जिसे हम पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी यदि आपको वह पता है तो ऐसा केवल एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए। तो सत्रह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो बाकी आपको क्लियर हो गया। मैं इसके बारे में और डिटेल भी आपको बता देता हूं। जैसे कि दूसरा है आपका गोदावरी न्यायाधिकरण, ठीक है, तो गोदावरी नदी न्यायाधिकरण में पांच राज्य सम्मिलित है, ठीक है, जो कि 1969 में गठित हुआ है। इन पांच राज्यों में है आपका महाराष्ट्र, एमपी, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और उड़ीसा। याद रहेगा पांचों राज्य का नाम, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और उड़ीसा। ठीक, इसके बाद है आपका नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण, जैसे कि चार राज्य इसमें सम्मिलित है, इसका गठन भी 1969 में हुआ है। अब नर्मदा नदी में कौन से राज्य सम्मिलित है, इसको याद रखने का बहुत आसान तरीका है। पहला तो भाई जिन राज्यों से होकर बह रही है, तो भाई मध्य प्रदेश से बह रही है, गुजरात से फिर वो खंबात की खाड़ी में मिल जाती है, और गुजरात के ऊपर राजस्थान और नीचे महाराष्ट्र। तो यही चार राज्य इसमें सम्मिलित है, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान। इसके बाद है महानदी जल विवाद न्यायाधिकरण। तो महानदी भी जिन दो राज्यों से होकर जा रही है, दो राज्य कौन कौन से आपके, chhattisgarh और उड़ीसा। तो ये अलग अलग जल विवाद से संबंधित न्यायाधिकरण है और महानदी जल विवाद न्यायाधिकरण है वह 2018 से गठित है, याद रहेगा। ठीक, तो इस प्रकार प्रश्न संख्या 17 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न जो हमारे विषय से संबंधित है वह है प्रश्न संख्या तेईस, ट्वेंटी थ्री।
क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि सौर मंडल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। पहला कथन लिखा हुआ है कि बुध ग्रह सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है। तो भाई ध्यान रखिए कि बुध ग्रह सौर मंडल में सूरज के सबसे निकटतम ग्रह है, तो सबसे गर्म है ऐसा नहीं है, वह डेफिनेटली सबसे निकटतम है, सूरज का ताप वहां सबसे ज्यादा पहुंच रहा है, लेकिन बुध ग्रह सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह नहीं है। शुक्र ग्रह जो कि दूसरा, सूरज के बाद दूसरा निकटतम ग्रह है शुक्र ग्रह, वह सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है। कारण भाई सूरज के सबसे नजदीक नहीं है लेकिन सबसे गर्म है, तो कुछ तो कारण होगा। तो कारण भी बिल्कुल याद रखिए कि शुक्र ग्रह में अर्थात वीनस में, शुक्र ग्रह में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड के बादल हैं जो कि बहुत बड़ा ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करते हैं, जिसके कारण सूरज से विकिरण जो है उसके वायुमंडल में प्रवेश तो कर जाती है पर बाहर नहीं निकल पाती है। और यह कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड के बादल इतने सघन हैं कि वह बिल्कुल भी विकिरण की मात्रा को बाहर नहीं निकलने देते, जिसके कारण लगभग 465 डिग्री सेल्सियस तक शुक्र ग्रह का तापमान चल देता है। ठीक है, तो इसीलिए सबसे गर्म ग्रह कौन सा है आपका? शुक्र ग्रह। तो पहला कथन गलत हो गया। दूसरा कथन, शनि का उपग्रह गैनीमीड सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। देखिए उपग्रह गैनीमीड सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है, यह बात तो बिल्कुल सत्य है, लेकिन वह शनि का उपग्रह नहीं है, वह आप बृहस्पति का उपग्रह है, जुपिटर का उपग्रह, जुपिटर का नेचुरल सैटेलाइट है गैनीमीड, जो कि सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है, इसीलिए दूसरा भी गलत। ठीक, तीसरा, नेपच्यून उपशून्य तापमान में मीथेन गैस के वलयों से घिरा रहता है। जी हाँ, यह बिल्कुल सत्य है। चौथा, फोबस और डैमस मंगल के दो उपग्रह है। जी हाँ, मंगल के केवल दो ही उपग्रह है और यही दोनों है, तो यह भी सत्य है। इस प्रकार होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन और चार सत्य है। क्लियर है? ठीक, चलिए इसी प्रकार आगे बढ़ते हुए हमारे विषय से संबंधित अगले प्रश्न में आते हैं, जो कि प्रश्न संख्या 25 है, कृषि से संबंधित प्रश्न। प्रश्न संख्या 25 यह कह रहा है कि जूट की खेती के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भाई पहला कथन लिखा हुआ है कि जूट एक रबी फसल है, तो यही सबसे पहला पॉइंट नोट करना है कि जूट तो एक खरीफ फसल है भाई, और जूट खरीफ फसल है अर्थात वह ग्रीष्मकालीन फसल होगी। तो चलो पहला कथन तो पहले हम काट देते हैं, पहला कथन गलत हो गया। जूट एक रबी फसल नहीं है, जूट एक खरीफ फसल है, इसीलिए पहला कथन गलत हो गया।
दूसरा, जूट की फसल के लिए उच्च तापमान सहित आर्द्र जलवायु की आवश्यकता पड़ती। जी हाँ, अगर कोई खरीफ फसल है अर्थात ग्रीष्मकालीन फसल है तो उसे उच्च तापमान की आवश्यकता तो होगी। तो दूसरे कथन का आधा हिस्सा तो सही है। अब गर्मी का समय है तो भैया आर्द्र जलवायु मिलेगा क्या? तो देखिए, याद रखिए कि जूट एक ऐसी फसल है जिसे लगभग 125 से 150 सेंटीमीटर की वर्षा, आर्द्र जलवायु, चिकनी या दलदली मिट्टी, जहां वह फसल पानी में उसका कुछ हिस्सा डूबा रहे, ऐसे स्थल की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो इसीलिए जो दूसरा कथन है वह आपका बिल्कुल सही होगा कि जूट की फसल के लिए उच्च तापमान सहित आर्द्र जलवायु की जरूरत पड़ती है। तीसरा लिखा है, भारत में जूट की खेती मुख्य रूप से देश के पूर्वी क्षेत्र में सीमित है। जी हाँ, जिस वातावरण की हम बात कर रहे हैं कि भैया वो जगह पानी से घिरी रहे, जो वो फसल है पानी में डूबी रहे, जगह दलदली और चिकनी मिट्टी की रहे, ठीक है, गाद वाली मिट्टियां रहे, तो ऐसी जगह तो आपका सुंदरबन डेल्टा या डेल्टाई क्षेत्र है, जो कि सुंदरबन डेल्टा ही सबसे प्रमुख है। तो याद रखिए सुंदरबन डेल्टा में ही पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा जूट की खेती होती है। पूरे विश्व में जूट के उत्पादन में जो पहले नंबर पे देश है वो है बांग्लादेश, और वो भी मुख्य जगह कौन सी है? सुंदरबन की। और दूसरे नंबर पे जूट के उत्पादन में है पूरे भारत, पूरे विश्व में भारत, ठीक है। और वह जगह है आपकी कौन सी? पश्चिम बंगाल के अंतर्गत जो सुंदरबन का क्षेत्र आता है वह, याद रहेगा। तो इससे एक और फैक्ट भी याद रखेंगे कि जूट के उत्पादन में पूरे विश्व में भारत दूसरे स्थान पर है और बांग्लादेश पहले स्थान पर है, और दोनों की जो मुख्य जगह है वो सुंदरबन का डेल्टाई क्षेत्र है, ठीक है। तो इस प्रकार आपका दूसरा कथन भी सही है, तीसरा कथन भी सही है। अब पश्चिम बंगाल सुंदरबन भारत के पूर्वी क्षेत्र में ही ना हुआ, तो इसीलिए आपका दूसरा कथन भी सही है और तीसरा। तो यहाँ होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो और तीन सही है, याद रहेगा जी, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार आगे चलते हुए हम अपने अगले प्रश्न में आते हैं, वह है प्रश्न संख्या उनचालीस, थर्टी नाइन, ठीक है। थर्टी नाइन प्रश्न यह कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित जैव मंडल संरक्षण क्षेत्रों का घटता हुआ क्रम, यानी कि जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसका क्षेत्रफल के अनुसार बड़े से छोटे क्रम में जमाना है। तो देखिए, यदि हमने पढ़ा है तो हमें बिल्कुल पता होना चाहिए कि क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व तो मन्नार की खाड़ी है, ठीक है। तो मन्नार की खाड़ी वाला कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी, यानी आपका ए और डी तो डेफिनेटली नहीं होगा। क्लियर हो रही बात? ए और डी तो बिल्कुल नहीं होगा। अब ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी में पहला मन्नार का खाड़ी है और दूसरा आपका क्या दिया है? सुंदरवन दिया है। और याद रखिए यही दोनों क्षेत्रफल के अनुसार पहले और दूसरे स्थान पर भी है, ठीक है। सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार मन्नार की खाड़ी है और दूसरा आपका क्या है? सुंदरवन है। अब इसके बाद जो भाई डेटा है वो थोड़ा सा आप लॉजिकली भी टिक कर सकते हैं। एक है आपका पचमढ़ी, दूसरा है आपका कंचनजंगा, और ऑप्शन सी में पहला कंचनजंगा लिख दिया है, फिर आपका लिखा है पचमढ़ी।
तो देखिए याद रखिए कंचनजंगा एक तो वैसे ही छोटे से राज्य सिक्किम में है और राज्य ही इतना छोटा है, उस राज्य से बड़ा पचमढ़ी का क्षेत्र है, उस राज्य से बड़े मध्य प्रदेश के कुछ जिले हैं। तो ऐसा बिल्कुल तुक्का लगा सकते हैं कि भाई डेफिनेटली पचमढ़ी जो है मध्य प्रदेश के अंतर्गत बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है, पचमढ़ी जो है वो कंचनजंगा से बड़ा होगा और सत्य भी यही है, ठीक है। तो यदि हमें नहीं पता डेफिनेटली डाउट हो सकता है, क्योंकि हर किसी का क्षेत्रफल हम क्रम से याद करके जाएं ऐसा बिल्कुल संभव नहीं है, हमें भी नहीं पता रहता है। तो हम कैसे इसे लॉजिकली टिक करें? तो सीधी सी बात है, यही बिल्कुल लॉजिक लगाना है कि सिक्किम बहुत छोटा सा राज्य है, मध्य प्रदेश का जिला होशंगाबाद जिसके अंतर्गत पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व आ रहा है वो खुद सिक्किम से पूरा बड़ा है, तो स्वाभाविक है कंचनजंगा जो बायोस्फीयर रिजर्व होगा वह उतना बड़ा नहीं होगा जितना पचमढ़ी होगा। ये एक तुक्का है, हालांकि इनके क्षेत्रफल में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है ना, 400-500 का ही फर्क है। तो लॉजिकली आप टिक करते यदि तो आपका होता ऑप्शन नंबर बी, अर्थात मन्नार की खाड़ी, सुंदरबन, पचमढ़ी, फिर कंचनजंगा। याद रहेगा। चलिए इसी प्रकार आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 41, 41, जो कि अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है। देखिए ये बहुत बढ़िया प्रश्न था। इसमें लिखा हुआ है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प को चुनिए। कथन लिखा हुआ है शुद्ध घरेलू उत्पाद इक्वल टू सकल घरेलू उत्पाद प्लस मूल्यह्रास। भैया मूल्यह्रास डिप्रिसिएशन जो है कहीं भी प्लस तो होता ही नहीं है और तो माइनस होता है। पहला पॉइंट तो याद रखना है, ठीक है। तो जो शुद्ध घरेलू उत्पाद होता है अर्थात आपका नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, वह सकल घरेलू उत्पाद gross domestic product minus depreciation या मूल्यह्रास। इसीलिए पहला कथन तो आपका सिरे से गलत हो गया। दूसरे कथन में आते हैं, प्रति व्यक्ति आय इज इक्वल टू लिखा है शुद्ध घरेलू उत्पाद डिवाइडेड बाई राष्ट्र की कुल जनसंख्या, ठीक है। तो याद रखिए भाई, प्रति व्यक्ति जो आय होता है वो शुद्ध घरेलू उत्पाद में जनसंख्या को विभाजित नहीं किया जाता, वह शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद में जनसंख्या को विभाजित किया जाता है, अर्थात नेट नेशनल प्रोडक्ट में भारत की जनसंख्या को विभाजित किया जाता है तो प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम मिलता है, न कि शुद्ध घरेलू उत्पाद को। याद रहेगा, समझ में आया ना। यहाँ जो लिखा है कथन दो में प्रति व्यक्ति आय इक्वल टू शुद्ध घरेलू उत्पाद, इसकी जगह आना चाहिए था शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात एनएनपी, नेट नेशनल प्रोडक्ट, इसलिए दूसरा वाला भी गलत है। तीसरे कथन में आते हैं, ये लॉजिकल था, मजेदार था। विश्व की अर्थव्यवस्थाओं की तुलना करने हेतु शुद्ध घरेलू उत्पाद सकल घरेलू उत्पाद की अपेक्षा बेहतर मात्रक है। देखिए याद रखिए कि जो आपका सकल घरेलू उत्पाद अर्थात ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो जीडीपी होता है, जीडीपी किसी भी देश की आ, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की आंतरिक शक्ति को दर्शाता है। इसीलिए आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के द्वारा विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं की तुलना करने एवं उसका अध्ययन करने के लिए जीडीपी को मात्रक के रूप में उपयोग में लाया जाता है। ठीक, अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि भैया इसमें से मूल्यह्रास घटा देंगे तो शुद्ध घरेलू उत्पाद मिलेगा, तो आपका शुद्ध घरेलू उत्पाद अच्छा मात्रक होना चाहिए। यह अच्छा मात्रक नहीं होता है, इसका एक ही कारण है और बहुत इंपॉर्टेंट कारण है, याद रखेंगे कि मूल्यह्रास की दर अर्थात रेट ऑफ डिप्रिसिएशन हर देश का अलग-अलग होता है। ठीक है, तो कोई मूल्यह्रास की दर पाँच प्रतिशत रख रहा है, कोई दस प्रतिशत रख रहा है, कोई पच्चीस प्रतिशत रख रहा है, कोई एक प्रतिशत रख रहा है, तो जिसके कारण अर्थव्यवस्थाओं का अच्छे से तुलनात्मक अध्ययन नहीं हो पाता। किसके कारण? एनडीपी के कारण, यानी कि नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, शुद्ध घरेलू उत्पाद के कारण। क्यों? क्योंकि मूल्यह्रास की जो दर होती है हर देश की अलग होती है, इसीलिए जो लिखा हुआ है शुद्ध घरेलू उत्पाद सकल घरेलू उत्पाद की अपेक्षा बेहतर मात्रक है, जी नहीं, सकल घरेलू उत्पाद ही बेहतर मात्रक है, इसीलिए तीसरा कथन भी क्या हो गया, गलत। तो आपका आंसर होगा 41 का ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से कोई भी सही नहीं है, याद रहेगा। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 45, 45। प्रश्न संख्या 45 कह रहा है कि भूकंपीय छाया क्षेत्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प को चुनिए। भाई ये अर्थक्वेक शैडो जोन, भूकंपीय छाया क्षेत्र क्या होता है? भाई भूकंप की तरंगों को नापने के लिए सिस्मोग्राफ होता है। सिस्मोग्राफ में विभिन्न क्षेत्रों से आने वाली भूकंपीय तरंगें अभिलेखित होती है। क्लियर है? लेकिन सिस्मोग्राफ के अंतर्गत जहां पर भूकंपी तरंगें अभिलेखित हो रही है वहां कुछ क्षेत्र ऐसा रह जाता है जहां पर भूकंपी तरंगें अभिलेखित नहीं होती, अर्थात वहां भूकंप की तरंग नहीं आती है। ऐसा क्षेत्र ही आपका भूकंपीय छाया क्षेत्र कहलाता है। तो उससे संबंधित पहला कथन जो लिखा है वो बिल्कुल सही है। क्या? कि एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से सर्वथा भिन्न होता है। यह बिल्कुल फैक्ट है, इसे याद रखेंगे। क्लियर? ठीक है। दूसरा कथन मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत लॉजिकल था। क्या लिखा है कि भूकंप लेखी अर्थात सिस्मोग्राफ, भूकंप लेखी जो है सिस्मोमीटर, सॉरी भूकंप लेख अर्थात सिस्मोग्राफ, भूकंप लेखी भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के बाहर किसी भी दूरी पर P तथा S दोनों तरंगों का अभिलेखन करते हैं।
एक बार पढ़ने से यह कथन हमें बहुत सही लग रहा है और मैं आपको बता दूं यह 99.9% सही है, केवल 0.1% का इसमें फेर है। एग्जैक्ट जो यहाँ पे दूसरी कंडीशन है वो यह होती है, ध्यान से सुनेंगे, कि भूकंप लेखी भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के भीतर, और CGPSC के प्रश्न में क्या लिखा हुआ है, बाहर, ठीक है, और एक्चुअल में क्या होता है, भीतर किसी भी दूरी पर पी व एस दोनों तरंगों का अभिलेखन करते हैं। अगर यहां बाहर की जगह भीतर लिख दिया रहता, आउट ऑफ की जगह इनसाइड लिख दिया रहता, तो वह कथन सही हो जाता। इसलिए हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कथन एक सही है लेकिन कथन दो गलत है। अब यह क्या होता है, पी तरंगे क्या होती है, एस तरंगे क्या होती है, भाई पहले भी विवेक सर के द्वारा आपको वीडियोस में बताया गया है। आप इन चीज़ों का गहन अध्ययन करना चाहते हैं, ऐसी ANAlytical APPROACH के साथ अच्छे से अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द साकार एकेडमी से जुड़ें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है हम अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या सैंतालीस, क्वेश्चन नंबर 47। क्या कह रहा है ये? यह भी कृषि से संबंधित है। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प को चुनिए। कथन एक, भारत को 20 कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। कथन दो भी मैं पढ़ दे रहा हूं, भारत को 15 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेशों में बांटा गया है। अब हम समझ रहे हैं कि ये हम पढ़ के नहीं आए। कथन नंबर तीन, पश्चिमी हिमालय शीत शुष्क पारिस्थितिकी प्रदेश का कवरेज क्षेत्र पश्चिमी हिमालय प्रदेश के कवरेज क्षेत्र से ज्यादा है। तो देखिए, याद रखिए कि किसी एक राज्य में, कोई एक राज्य है, उसके अंतर्गत कुछ क्षेत्र है जिसका नाम उस राज्य के कारण है, तो उसका क्षेत्र तो उस राज्य के अंतर्गत ही सीमित होगा ना। तो तीसरा कथन तो पढ़ने से ही लग रहा है कि गलत है। क्लियर हो रहा है? अब तीसरा गलत है और तीसरा गलत है वाला आपका केवल एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। आपको पहला और दूसरा के बारे में नहीं भी पता तो लॉजिकली या मैं कहूँ रिस्क लेके भी आप ऑप्शन नंबर बी को टिक मारते तो ये गारंटेड सही होता। और इसका एग्जैक्ट सही आंसर है जो कथन एक और कथन दो में डेटा दिया है ना कि भारत को 20 कृषि जलवायु प्रदेश, वो दोनों डेटा को बदल दिया है। जो ऊपर जहां पे 20 कृषि जलवायु प्रदेश है वो एक्चुअल में 15 कृषि जलवायु प्रदेश है, और जो कथन दो में 15 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेश लिखा हुआ है वो 20 कृषि पारिस्थितिकी प्रदेश है। बात समझ में आ रही है? वो डेटा को बस बदल दिया है, इसलिए ऊपर के दोनों कथन गलत है और साथ ही साथ तीसरा वाला गलत है, वो तो हमको पहले समझ में आया, जिसके कारण हम आंसर को पहचान लिए। तो ये एक अप्रोच होनी चाहिए सॉल्व करने के लिए, और इसके लिए इसके लिए सबसे जरूरी है गहन अध्ययन करना, ठीक है। खैर अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या अड़तालीस, फोर्टी एट।
48 ये कह रहा है कि वो सही विकल्प को चुनिए जो निम्नलिखित पाइपलाइन परिवहनों को उनकी लंबाई के घटते क्रम में प्रदर्शित करता है, यानी कि निम्न पाइपलाइन को आपको उनके घटते क्रम में जमाना है। तो देखिए ये तो बिल्कुल आपका रटने वाला चीज़ था, इसका सही आंसर ही मैं सीधा आपको बताता हूँ, जो है ऑप्शन नंबर सी, अर्थात सबसे लंबी पाइपलाइन है हाजीरा बीजापुर जगदीशपुर, जो कि भारत की वर्तमान में सबसे लंबी गैस पाइपलाइन है, जो कि गेल अर्थात gas authority of India limited के द्वारा संचालित है। दूसरी है आपकी ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि कांदला भटिंडा पाइपलाइन। फिर उसके बाद तीसरी आएगी इसमें ऑप्शन नंबर तीन जामनगर लोनी पाइपलाइन, और फिर आएगा ऑप्शन नंबर एक सलाया कोयली मथुरा पाइपलाइन। याद रहेगा। तो इस प्रकार option number C is your correct answer. ठीक, चलिए अब ये तो हो गया भाई भारतीय सामान्य अध्ययन से संबंधित प्रश्न जो भूगोल और अर्थव्यवस्था से संबंधित था। अब chhattisgarh में आते हैं। chhattisgarh में हमारा पहला प्रश्न है हमारे विषय से संबंधित, क्वेश्चन नंबर 58, अंठावन, SET A. chhattisgarh की लाल एवं पीली मिट्टियां निम्नलिखित में से किस तरह की चट्टानों से विकसित हुई है? ठीक है, आ, इसमें यदि आपको आंसर की में डी चूना पत्थर बताया गया, आप उसे करेक्ट कर लेंगे। ठीक है, देखिए क्या है कि हमने पढ़ा है कि लाल पीली मृदाओं में चूने की प्रधानता होती है, धान की फसल के लिए उपयुक्त है, chhattisgarh के मैदान में है और chhattisgarh के मैदान में ही कड़प्पा चट्टाने ढेर सारे, तो चूना पत्थर होगा। ये सोच के हम डेफिनेटली टिक मारेंगे और ये लॉजिक सही है। लेकिन प्रश्न क्या लिखा है, किस तरह की चट्टानों से निर्मित है, और जो चूना पत्थर है वो चट्टान नहीं है, वो खनिज है। ठीक है, वह किसी शैल समूह के अंतर्गत नहीं आता है चूना पत्थर, वह एक प्रकार का खनिज है। और बलुआ पत्थर भी चूना पत्थर का ही एक रूप है, वह भी एक प्रकार का खनिज है। और बेसाल्ट चट्टानों से तो भाई या तो आपकी लेटेराइट मृदा का निर्माण होगा या तो काली मृदा का निर्माण होगा, दो ही प्रकार की मृदा बनती है। इसीलिए बाय डिफॉल्ट आपका आंसर है ग्रेनाइट सिस्ट, और एक्चुअल आंसर भी यही है। देखिए भाई, जो कायांतरित चट्टानें होती है, ग्रेनाइट की कायांतरित चट्टानें हैं, सिस्ट चट्टानें हैं, ये लाल रंग की होती है और ये लाल रंग आयरन ऑक्साइड के कारण होता है, इसीलिए लाल मृदा रहती है। और पानी पड़ने के कारण या नमी के कारण यह पीली रूप में दिखाई देती है, इसीलिए इसे लाल पीली मृदा कहा जाता है। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। यदि आपने डी टिक किया है तो इसे सुधार लेंगे, option number A granite schist. ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर 59 में आते हैं। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, chhattisgarh में पाई जाने वाली निम्नलिखित वृक्ष प्रजातियों में से कौन सी राष्ट्रीयकृत वृक्ष सूची में शामिल है? तो देखिए साल, सागौन, साजा, बीजा, खैर, ये सभी जो है आपका राष्ट्रीयकृत वृक्ष की प्रजातियों में शामिल है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। ठीक, फिर प्रश्न संख्या 60, chhattisgarh में 2001 से 2011 के मध्य दशकीय जनसंख्या की वृद्धि दर कितनी है? तो डेटा है यार, रटने वाला है, सीधा मैं आपको आंसर बताता हूं, ऑप्शन नंबर सी 22.59। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 61 में। क्वेश्चन नंबर 61, chhattisgarh की निम्नलिखित मिट्टियों के स्थानीय नाम पे कौन सा सही नहीं है? देखिए इसमें कुछ जगह आपको ऑप्शन नंबर ए मिलेगा, कुछ जगह ऑप्शन नंबर सी मिलेगा। मैं आपको इसे एक्सप्लेन कर देता हूं अच्छे से। एक्चुअल तो क्या है, आयोग के आंसर लेने के बाद ही हमें समझ में आएगा। ठीक, पीली चिकनी मिट्टी, पीली चिकनी मिट्टी जो है यह भी आपका लाल पीली मृदा का ही पार्ट है, जिसे डेफिनेटली मटासी कहा जाता है, तो यह तो सही है। ठीक, अगर ऐसा सोचे तो काली मिट्टी कन्हार डेफिनेटली सही है। काली एवं पीली मिट्टी का जो मिश्रण है, अगर यही पीली मिट्टी जो ऊपर लिखा है वही पीली अगर यहाँ लिखा है <coughs> सॉरी, तो ये लाल पीली और काली का जो मिश्रण है वो डोरसा कहलाता है। ठीक है, तो ये कछार तो नहीं कहलाता। और chhattisgarh में कछार अपवाह क्षेत्र की मिट्टियां को कछार कहते हैं, जो कि पाल कछार और परपट कछार मृदा होती है, जो कि उद्यानिकी फसलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। तो यानी कि कछार वाला तो हमें बहुत सारे कारणों से गलत लग रहा है। अनुपजाऊ लेटेराइट भाटा ये तो बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर ए और सी में डेफिनेटली आपको डाउट हो सकता है। तो मैं इसमें आपको कहूंगा कि आपका एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, काली एवं पीली मिट्टी का मिश्रण कछार। कछारी मृदा काली और पीली मृदा बिल्कुल नहीं होती। chhattisgarh में कछारी मृदा अर्थात अपवाह क्षेत्र की मृदा जो कि उद्यानिकी फसलों के लिए महत्वपूर्ण होती है, जो दो प्रकार की होती है, पाल कछार और परपट कछार। याद रहेगा। ठीक, तो इस प्रकार आपका 61 का होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर अगला आते हैं 63 में। प्रश्न संख्या 63 कह रहा है कि chhattisgarh का कौन सा कृषि जलवायु क्षेत्र सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। chhattisgarh का जो मध्य क्षेत्र है, महानदी का मैदान अर्थात chhattisgarh का मैदान अर्थात ऑप्शन नंबर ए, यही सबसे कम वर्षा होती है। ठीक, फिर आते हैं प्रश्न संख्या 64, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़कर सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए 64 थोड़ा सा विवादित क्वेश्चन हो सकता है, कैसे समझा देता हूं मैं आपको। पहला लिखा हुआ है कि chhattisgarh में वर्षा अधिकांशतः दक्षिण पूर्वी मानसूनी हवाओं से होती है, तो बिल्कुल गलत है। पूरे भारत में अधिकांशतः वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाओं से होती है, तो पहला तो गलत हो गया।
दूसरा, chhattisgarh में अधिकांश भाग समशीतोष्ण जलवायु के अंतर्गत आता है। देखिए, समशीतोष्ण जलवायु जलवायु जो क्षेत्र है वह chhattisgarh में तो है ही नहीं। chhattisgarh में तो उष्ण कटिबंधीय जलवायु क्षेत्र होता है। तो पहले आपका उष्ण कटिबंध होगा, फिर उपोष्ण कटिबंध होगा, फिर समशीतोष्ण कटिबंध होगा, फिर शीत कटिबंध होगा, और नॉर्थ साइड नॉर्थ पोल तरफ हम जाते जाएंगे तो ठीक है। तो दूसरा वाला भी डेफिनेटली गलत हो गया। तीसरे की बात करें, chhattisgarh में तापमान के वितरण को समुद्र की निकटता एवं समुद्र सतह से ऊंचाई मुख्य रूप से प्रभावित करती है। देखिए, ये जो दो कारण लिखे हुए हैं, समुद्र से निकटता और समुद्र सतह से ऊंचाई, ये किसी भी क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करते हैं। chhattisgarh कोई नोखे का है उसी को प्रभावित कर रहे हैं ऐसा नहीं है, उसकी जगह मध्य प्रदेश भी लिखता तो भी वो सही होता। अर्थात केवल और केवल तीसरा सही है, लेकिन आपके किसी भी ऑप्शन में केवल तीन सही है ऐसा वाला कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो भाई पहला तो डेफिनेटली गलत है, इसलिए आप, हालांकि यह प्रश्न डेफिनेटली विलोपित होने वाला प्रश्न है, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर जो एग्जैक्ट है वो यही है कि केवल तीसरा सही है और ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो आप तुक्के के तौर पर ऑप्शन नंबर सी केवल दो एवं तीन सही है को टिक मार सकते हैं, ठीक। तो या तो आयोग के द्वारा ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर लिया जाएगा या तो इसे डिलीट किया जाएगा, दोनों में से कोई एक चीजें होंगी, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पैंसठ में आते हैं। किन दो वर्षों में chhattisgarh राज्य की कृषि उत्पादन की वृद्धि दर ऋणात्मक दर्ज की गई है? तो देखिए, बिल्कुल आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित रटने वाला प्रश्न था, मैं डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं, जो कि ऑप्शन नंबर सी 2015-16 एवं 2017-18, ठीक है। प्रश्न संख्या छियासठ, निम्नलिखित में से chhattisgarh राज्य का कौन सा वन वृत्त वनों की उपलब्धता की दृष्टि से सबसे बड़ा है? देखिए, ये बिल्कुल मजेदार प्रश्न है, बहुत सारे लोग इसमें अतिरिक्त दिमाग लगा के पूरी संभावनाएं गलत करके आए हैं। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है bilaspur वनवृत्त। अब आप में से कुछ को डाउट हो रहा होगा, नहीं सर सरगुजा वनवृत्त है, क्वेश्चन में यह पूछ रहा है वनों की उपलब्धता की दृष्टि से। मैं आपको समझाता हूं, इस प्रश्न में यही गणित खेला गया है कि कौन सा वनवृत्त वनों की उपलब्धता, बीच में एक पार्ट डाल दिया है वनों की उपलब्धता। अब वनों की उपलब्धता के अकॉर्डिंग यदि आप सरगुजा सोच रहे हैं तो सरगुजा आपका आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा उसके मैं आपको कारण बताता हूं। यदि हम वनों की उपलब्धता की बात करते हैं तो उसमें हमारा होता है एक आरक्षित वन और दूसरा होता है संरक्षित वन। आरक्षित वन की कैटेगरी में दंतेवाड़ा में सर्वाधिक वन हो जाते हैं और संरक्षित वन की कैटेगरी में सरगुजा में सर्वाधिक वन हो जाते हैं। इस प्रकार दो वन वृत्त यहाँ पे आपका क्लैश करेगा, इसलिए आपको वनों की उपलब्धता पे ध्यान नहीं देना है। ये तो chhattisgarh राज्य सरकार का डेटा हुआ आरक्षित वन और संरक्षित वन, लेकिन जो forest survey, Indian forest survey state report जो आती है, ठीक है, देहरादून के द्वारा, 2019 की जो आखिरी रिपोर्ट है उसमें dense forest, most dense forest, less dense forest, सघन वन, इस आधार पर डेटा जारी किए जाते हैं। तो 2019 का भी जो उस रिपोर्ट में डेटा जारी किया गया है वह बिल्कुल 18 जिलों के हिसाब से है, 27 जिलों के अनुसार नहीं है। और इसलिए उसमें सरगुजा में ज़्यादा वन आपको दिख रहा होगा, लेकिन उससे ज़्यादा वन आपका जगदलपुर वन वृत्त में आ जाता है। और दूसरा फैक्ट आपको बता रहा हूं कि जो ये वन वृत्त है, जो कि आपका प्रश्न पूछ रहा है, वन वृत्तों में से वनों की उपलब्धता के अनुसार बड़ा कौन सा है, तो इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट इसीलिए नहीं मानेंगे क्योंकि Indian forest survey report one वृत्त कैटेगराइज नहीं करता। वह राज्य शासन के द्वारा वनों के प्रशासन के लिए पूरे वन क्षेत्र को वन वृत्तों में बांटा गया है, फॉरेस्ट सर्कल में बांटा गया है, न कि केंद्र सरकार के द्वारा। तो इसीलिए फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट का कुछ भी आंकड़ा यहाँ पे नहीं डालेंगे। chhattisgarh का जो आर्थिक सर्वेक्षण में स्टैंडर्ड डेटा दिया है या जो ग्रंथ एकेडमी की बुक दी है, जिससे ही आप दावा पत्ती लगा के सही आंसर मान सकते हैं, तो आपका एग्जैक्ट आंसर है bilaspur वन वृत्त। क्षेत्रफल और वनों की उपलब्धता दोनों के अनुसार आप ग्रंथ एकेडमी को फॉलो करेंगे तो आपका आंसर रहेगा क्या, bilaspur वन वृत्त। क्लियर है, एक्स्ट्रा इसमें डाउट नहीं पैदा करेंगे। क्वेश्चन नंबर 67 एकदम बेसिक क्वेश्चन है, इकलामा लौह अयस्क क्षेत्र किस जिले में स्थित है? कबीरधाम। चेलीकामा और इकलामा ये दो क्षेत्र है, कबीरधाम में अवस्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या अड़सठ, 2011 की जनगणना के अनुसार chhattisgarh में पुरुष साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? ये रटने वाला क्वेश्चन है, इसका डायरेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 80.45%। ठीक। Option number, question number 69, Bijapur जिले में किस समूह की चट्टानें पाई जाती है? तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है भाई, धारवाड़ शैल समूह की चट्टानें पाई जाती है। प्रश्न संख्या 70, chhattisgarh में किन हवाओं से वर्षा होती है? पूरे भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाओं से वर्षा होती है। तो अगर ये सही है तो जो इसके पहले जो हम क्वेश्चन देखे थे क्वेश्चन नंबर 64, तो उसमें पहला वाला कथन गलत है इसीलिए, ठीक है, क्योंकि इसी में यही वाला कथन दूसरा क्या हो रहा है, सही हो रहा है, मिल रहा है ना भाई। यही वर्षा वाला प्रश्न का कथन इसमें भी है और वही वर्षा वाला प्रश्न का कथन 64 में भी है। तो 70 का होगा ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण पश्चिमी मानसूनी पवनें, पूरे भारत में उसी से वर्षा होती है। फिर 71, 71 भाई बिल्कुल डेटा रटने वाला क्वेश्चन है कि chhattisgarh राज्य को वर्ष 2018-19 में खनिज से कितनी राशि राजस्व के रूप में प्राप्त हुई है? तो ऑप्शन नंबर ए 6110.23 करोड़ रुपए, ठीक है।
फिर उसके बाद आते हैं आर्थिक सर्वेक्षण का अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या चौहत्तर, सेवेंटी फोर। chhattisgarh राज्य में वर्तमान में कितनी कृषि उपज मंडियां हैं? तो भैया 69 कृषि उपज मंडियां हैं और जो ऑप्शन ए लिखा है 118 वो उपमंडी है। तो दोनों इसका डेटा दिया हुआ है इसी प्रश्न में, तो यहाँ आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 69, याद रहेगा जी। इसी प्रकार प्रश्न संख्या 75 बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, chhattisgarh प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म हवाएं लू कहलाती है। भैया चक्रवात साइक्लोन यहाँ नहीं रहता, चिनुक तो भैया नॉर्थ अमेरिका में चलता है, सिराको भी यहाँ नहीं चलता, लू ही बचा। पूरे भारत में जो तेज शुष्क गर्म हवा पर चलती है उसे लू ही कहते हैं। ठीक, 75 हो गया। इसके बाद है हमारा हमसे संबंधित जो प्रश्न संख्या है 93। देखिए 93 बेसिकली करंट अफेयर से रिलेटेड है, पर भूगोल विषय से भी संबंधित है। बोधघाट परियोजना, ठीक है, बोधघाट परियोजना एक बिल्कुल गायब परियोजना जैसी परियोजना रही है, लेकिन मई 2020 में केंद्र सरकार की सहमति मिलने के बाद यह परियोजना जो है काफ़ी चर्चा में आई और इस परियोजना के अंतर्गत जितने चारों कथन दिए गए हैं सभी सही हैं। जैसे कि यह इंद्रावती नदी पर स्थित है, इस परियोजना से लाभ पाने वाले जिले दंतेवाड़ा, सुकमा एवं बीजापुर होंगे। तीसरा कथन, इस परियोजना को प्रस्तावित सिंचाई क्षमता 3,66,580 हेक्टेयर है। चौथा कथन, इस परियोजना में प्रस्तावित विद्युत उत्पादन क्षमता 300 मेगावाट है। तो ऑप्शन नंबर डी चारों कथन सही है। ठीक है, तो इसमें से कुछ डेटा आप और याद रख सकते हैं कि भाई इस परियोजना में दंतेवाड़ा, सुकमा, बीजापुर लाभान्वित होंगे, सबसे ज़्यादा बीजापुर लाभान्वित होगा। साथ ही साथ यह परियोजना विवाद के घेरे में भी है, क्योंकि इसमें कुछ गांव ऐसे हैं जो डुबान के क्षेत्र में है। साथ ही साथ वहाँ के स्थानीय निवासियों को अपना आवास छोड़कर जाना पड़ेगा। इस प्रकार यह जो क्षेत्र है अनुसूचित क्षेत्र में भी आता है, तो कई मुद्दों के चलते यह काफ़ी विवादित क्षेत्र में रहा है। इस प्रकार यह बोधघाट परियोजना जो है काफ़ी विवाद के घेरे में है आज भी। तो यह बोधघाट परियोजना जो है दंतेवाड़ा में बारसुर के निकट यह स्थित है, जो हमने सात धारा जलप्रपात पढ़ा है जिसमें एक बोधघाट, बोधधारा है, ठीक है, उसी के नाम पर ही इसका बोधघाट परियोजना जो है प्रस्तावित है इंद्रावती नदी पर। तो बोधघाट परियोजना के बारे में हम काफ़ी डिटेल जानते हैं। साथ ही यह जो चारों कथन लिखे हुए हैं यह चारों कथन सही है। तो प्रश्न संख्या 93 में आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो इस प्रकार CGPSC PRELIMS के पहले पेपर के अंतर्गत जो भूगोल, भारतीय भूगोल और chhattisgarh भूगोल तथा अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था और chhattisgarh आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित प्रश्न थे वो थे ये। तो मेरे ख्याल से आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर हमें आंसर नहीं पता है, कुछ हिस्सा ही पता है, तो भी हम लॉजिकली कैसे डील कर सकते हैं, आंसर को टिक कर सकते हैं, कैसे एक ANAlytical APPROACH फॉलो कर सकते हैं प्रश्नों के उत्तर को ढूंढने के लिए, यह सब आपको सीखने को मिला होगा। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। यदि आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके अपना रिव्यू हमें ज़रूर बताएं। और CGPSC PRELIMS तथा MAINS की और अच्छी तैयारी के लिए, डीप स्टडी के लिए, एनालिटिकल, ANAlytical APPROACH के लिए जल्द से जल्द sakar academy से जुड़े। साकार एकेडमी में ऑनलाइन तथा ऑफलाइन दोनों कक्षाएं 1 मार्च 2021 से प्रारंभ हो रही है। अधिक जानकारी के लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं इस वीडियो को यहीं रोकता हूं। इसके बाद के वीडियो में बचे हुए प्रश्नों पर विवेक सर आपसे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.